Hello everyone, welcome to my channel taste the best by Gull Naaz kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी डिलीशियस सूजी के हलवे की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। sujikahalwa बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, सबसे पहले हम लेंगे एक हैवी बॉटम पैन। इसमें हम ऐड करेंगे 1 कप घी, ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे 10 से 12 काजू, 6 से 8 बादाम, 10 से 12 किशमिश। इसे हम लो फ्लेम पर 8 से 10 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। इसे हम गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे। जब ये हल्के से फ्राई हो जाए इसे हम निकाल लेंगे। आप कोई भी अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें काजू, बादाम और किशमिश यूज़ किया है। अब हम इसी घी में 1 कप रवा ऐड कर देंगे। लो हीट पर हम इसे कंटिन्यूस भूनेंगे 8 से 12 सेकेंड्स के लिए। इसे कंटिन्यूस स्टर करते हुए भूनेंगे जब तक कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए और एक सोंधी सी खुशबू आना शुरू हो जाए। इसे हम गोल्डन ब्राउन नहीं करेंगे, हम इसे लाइट ब्राउन ही रखेंगे। जब ये हल्का सा लाइट ब्राउन होना शुरू हो जाए, इसमें हम ऐड कर देंगे 3 कप पानी। पानी डालते वक्त आप केयरफुल रहें ताकि छींट आप पर ना उछले। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन बाई फोर टी स्पून दरदरा कुटा हुआ इलायची का पाउडर। इसे एक बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। इसे ढक देंगे 3 से 4 सेकेंड के लिए। ये देखिए अच्छे से ये पक रहा है, इसे भून लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे 8 से 10 ज़ाफ़रान के धागे, जिसमें मैंने 2 टेबलस्पून पानी में भिगो लिया है। इसे एक बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे one by fourth teaspoon red food colour, जिसे मैंने 3 टेबलस्पून पानी में भिगो लिया है ताकि फूड कलर अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। इसमें हम ऐड कर देंगे। इसे करेंगे मिक्स। इसे ढककर हम 3 से 4 सेकंड के लिए पका लेंगे। 3 से 4 सेकंड हो गए हैं, इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए पानी सूख गया है, ये मीठा साइड्स छोड़ने लगा है। रवा ने सारा पानी को सोक कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप शक्कर। शक्कर आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जितना आप मीठा पसंद करते हो उतनी आप शक्कर ऐड कर देंगे। इसे करेंगे हम मिक्स। अब इतना मिक्स करेंगे ताकि शक्कर अपना पानी छोड़ दे। शक्कर ने अपना पानी छोड़ दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स, जिसे हमने घी में फ्राई किए थे। आधे ड्राई फ्रूट्स को अभी हम ऐड कर देंगे और आधे हम गार्निश के लिए रिजर्व कर लेंगे। इसे करेंगे हम मिक्स। इसे हम ढककर 3 से 4 सेकंड के लिए पका लेंगे। 3 से 4 सेकंड हो गए हैं, इसे हम कर लेंगे चेक। ये देखिए शक्कर का पानी सूख गया है। इसे 2 से 3 सेकंड्स के लिए हम ऐसे ही भून लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मीठे की, सोंधी सोंधी सी। मीठा साइड्स छोड़ने लगा है, यानी कि ये तैयार हो चुका है। sujikahalwa तैयार हो चुका है। इसे मैं आपको डिश आउट करके बताती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आप में से किस किस को sujikahalwa पसंद है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप इस स्टाइल से sujikahalwa बनाएंगे तो आप 3 से 4 दिन तक बाहर रखकर इसे यूज़ कर सकते हैं, ये उतना ही फ्रेश रहेगा। अब हम इसे गार्निश करेंगे काजू से, जिसे हमने फ्राई किया था घी में, बादाम से और थोड़ी सी किशमिश से गार्निश कर लेंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए और बेल बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.